मॉर्निंग दोस्तों, welcome to our YouTube channel E R P K classes Patna. Command hospital Calcutta Ballygunge Maidan कम, जिसका WASHERRMAN का एग्जाम जो सत्रह अठारह दिसंबर को हुआ था, जिस और एक आठ जनवरी का तीन दिन एग्जाम इसका चला था, जो है कि WASHERRMAN TRADE TEST हमें कैसे पास करना है इसके बारे में आज हम वीडियो लेकर आए हैं। आप लोग को कमेंट बार बार आ रही थी, कॉल भी आ रही थी कि सर WASHERRMAN से रिलेटेड एक वीडियो बनाइए। एक वीडियो मैं बना रहा हूँ, संपूर्ण वीडियो, उससे बाहर आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। सारे लोग जो गलती करते हैं वो गलती आप लोग नहीं कीजिएगा, तो सिलेक्शन ऑल का हो जाएगा। इसी कमांड कलकत्ता का स्किल टेस्ट का जो है कि एडमिट कार्ड आप लोग के पास पहुँच जाएगा, विद इन सेवन डेज में आपके पास पहुंच जाएगा। अगर किन्हीं के पास अगर एडमिट कार्ड आ जाता है तो वहाँ आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। लास्ट में आपका जो कि वीडियो के लास्ट में आप लोग को कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया जाएगा। आप लोग टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ जाएँ कि जैसे ही मेन गेट पर उसका रिजल्ट आएगा तो आप लोग को जो है कि रिजल्ट जो है कि टेलीग्राम ग्रुप पर आप लोग को भेज दिया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत कम समय है, आप लोग जितना जल्द से जल्द जो है कि इस वीडियो को जो है कि एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। देखिए इसमें हम बात क्या करना चाहते हैं, मेनली बात इसमें हम लोग करेंगे क्या चीज़ का, आप लोग को बता देते हैं। पहला पॉइंट करेंगे प्रेस के बारे में कि प्रेस में क्या-क्या करवाएगा। जैसे मैं शर्ट पैंट है, आप लोग अच्छा से देखिएगा तो ही समझ में आएगा, लास्ट तक देखना ही होगा। दूसरा बात हम लोग करेंगे रिन का यूज कहाँ पर है, एक्सो का यूज कहाँ पर है और नींबू का यूज कहाँ पे है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तीसरी बात है इसके सावधानियाँ, सावधानियाँ कि बहुत लोग गलती क्या करते हैं, वो सावधानियाँ भी आपको बरतनी है। ये लास्ट में आपको मैं बताऊंगा, जो वीडियो के लास्ट तक आप लोग देखिएगा तो ही आप लोग को पता चलेगा क्या गलती नहीं करना है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली बात हम लोग करते क्या है कि सबसे पहली बात है कि प्रेस, प्रेस आपको तो क्या चीज़ का दिया जाएगा, शर्ट पैंट का, शर्ट का, पैंट का। बहुत कम मात्रा में पैंट को देखने को मिलता है, लेकिन आपको शर्ट को मिलेगा। सबसे पहली बात, आप सबसे पहले आप जाइएगा, ठीक है, मान लीजिए कि हम गए वहाँ पे, ठीक है, गए, यहाँ पर क्या रखा हुआ है, आयरन। क्या रखा हुआ है, आप लोग को वहाँ इलेक्ट्रिक आयरन मिलेगा। क्या मिलेगा, इलेक्ट्रिक आयरन मिलेगा। क्या मिलेगा, इलेक्ट्रिक आयरन मिलेगा। हाँ, यहाँ पर गए आपको मिलेगा क्या, आयरन, जिसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं प्रेस। क्या बोलते हैं, प्रेस। सबसे फर्स्ट में आपको तो आयरन मिल गया, ठीक है। आयरन को बोलेगा कि जाइए आयरन ले लीजिए, तो आपको आयरन को वहाँ पे जाके प्रेस करना, तो वहाँ पे आपको शर्ट रखा रहेगा या पैंट पहले से ही रखा हुआ रहेगा, ठीक है। सबसे पहले करते हैं कि वहाँ पर जाएंगे तो देखेंगे आयरन, तो फर्स्ट सबसे पहले चेक करेंगे क्या कि ऑन है या जो स्विच वहाँ पर, स्विच वहाँ का क्या है, ऑन है कि ऑफ है। पहली बात आपको इस पर ध्यान रखना है, यानी कि पर वो ऑफ रहेगा तो उसी पे आयरन करिएगा तो आयरन नहीं होगा, आप वहाँ से डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। सबसे पहली बात आपको करना है, अगर स्विच ऑफ रहेगा तो उसको क्या करिएगा, ऑन कीजिएगा। क्या कीजिएगा, ऑन कीजिएगा। और बात आती है क्या, और बात आती है इसमें कि फोल्ड आपको तो मिलेगा, वर्दी मिलेगा, वर्दी मिलेगा। देखिए वर्दी कैसा मिलता है, आप लोग को वर्दी भी दिखा देते हैं। वर्दी आपको यही मिलेगा, यही वर्दी आपको यहाँ पर मिलेगा आपको प्रेस करने के लिए। तो वर्दी जो है किसी को है तो सबसे ऊपर कॉलर है, कॉलर को अच्छे से आप लोग प्रेस कीजिएगा तो वर्दी आप लोग को प्रेस करने के लिए वहाँ पर दिया जाएगा। और बात करते हैं कि मान लीजिए सपोर्टेड से वर्दी जो है, वर्दी के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। तो वर्दी देखे होंगे तो क्या होगा, बाजू उसका क्या रहता है, मोड़ा हुआ रहता है। क्या रहता है वहाँ पर, मोड़ा हुआ। जैसे बाजू ए है, ठीक है, बाजू ये क्या रहेगा, मोड़ा हुआ रहेगा यहाँ तक। तो फिर उसको आपको क्या करना है, खोल खोल देना है, क्योंकि वर्दी हमेशा तो सब प्रेस ही रहेगा। तो मान लीजिए कि अगर मोड़ा हुआ रहेगा तो उसको क्या करना है, बाजू को हट वहाँ से हटा देना है। हटा कर क्या करना है, उसको प्रेस करना है। प्रेस करके आपको क्या करना है, उसको फोल्ड है तो सीधा कर लेना है। आप प्रेस करके बाजू अगर फोल्ड करने के लिए बोलेगा तो ही फोल्ड करना है। फोल्ड कैसे करना है, मान लीजिए कि अगर आप शर्ट पहने हैं तो शर्ट में देखिएगा यहाँ पर जो मुंह पर जो होता है काला रहता है, तो उसी के साइज में आप लोग को क्या करना है, मोड़ देना है, मोड़ देना है। जहाँ तक आपको मोड़ना है वहाँ तक मोड़ सकते हैं, लेकिन वहाँ पर बोलेगा तो, तो ही यह करना है। वहाँ पर आपका शर्ट है जो कि हंड्रेड परसेंट वहाँ पर शर्ट पहले से ही रखा रहेगा। क्या रहेगा, शर्ट वहीं पे रखा हुआ रहेगा, आपको हंड्रेड परसेंट रहेगा वहाँ पे रखा। चलिए आपको शर्ट तो वहाँ पे रखा हुआ रहेगा, ठीक है। सबसे पहले आप बात करते हैं, यहाँ पर वही बात करते हैं कि मीन्स आपका आयरन हो गया। क्या हो गया, आयरन आप कर लिए, आयरन क्या कर लिए, कर लिए, आयरन हो गया। तो आयरन को जहाँ से आप उठाए थे, जहाँ से उठाए थे उसको उसी स्थान पर क्या कर देना है, रख देना है। स्विच को अगर ऑन है तो उसको क्या कर देना है, ऑफ कर देना है, क्योंकि आपका काम हो चुका है। बहुत लोग जो है कि गलती करते हैं कि ऑन रहता है तो ऑन ही छोड़ देते हैं, इसलिए वहाँ पर भी आपको देखा जाएगा, ऑफ कर दीजिएगा। अगर बोलेगा कि ठीक है ऑन ही रहने दीजिए तो वहीं छोड़ना है, नहीं तो आपको ऑफ वहाँ पर कर देना है। तो आयरन को उसी स्थान पर रख देना है जिस स्थान से आप उठाए हैं, ऑफ उसको कर देना है। अब बात आते हैं क्या, अब बात आते हैं कि आपका रीन एक्सो ये सब का यूज कहाँ पर है, किसका, रीन का, एक्सो का और नींबू का। अच्छे से समझिएगा तीनों का यूज कहाँ पर है। तो देखिएगा रीन जो है कि क्या चीज़ में होता है, मान लीजिए आयरन कर रहे हैं, दाग उग लग गया, मे बी दाग, अगर दाग को छुड़ाने के लिए रीन का उपयोग करते हैं, नहीं तो नींबू का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं, नींबू का प्रयोग करते हैं। एक्सो क्या होता है, आप लोग तो कहिए कि सर एक्सो तो जो होता है कि बर्तन धोने वाला होता है। हाँ बर्तन धोने वाला होता है। हाँ बर्तन धोने वाला में जो होता है नींबू का भी मात्रा होता है। इसे जो होता है ये हंड्रेड परसेंट इसे दाग चला जाता है। आपको बोलना है कि रीन का और नींबू का यूज करेंगे, अगर उससे भी नहीं छूट रहा है तो एक्सो का उपयोग करेंगे। एक्सो से आपका हंड्रेड परसेंट है कि दाग धब्बा जो है कि हट जाएगा। नहीं अगर विश्वास है तो आप लोग देख लीजिएगा पूरी तरह से। अब बात बताते हैं, यहाँ तक यूज पता चल गया कि रीन का कहाँ पर यूज है, एक्सो का कहाँ पर यूज है, नींबू का कहाँ पर यूज है। अब बताएगा कपड़ा, देखिए वहाँ पर जो काम आपको है कि कपड़ा धोवाएगा नहीं, धोवाएगा नहीं, और नहीं आपको सुखवाएगा, नहीं सुखवाएगा। इतना करने में सेकंड बैच को कैसे मिलेगा? मान लीजिए कि अगर एक दिन में है तो उतना प्रोसेस आपको उनको करना है, वैसा नहीं करवाएगा। सिर्फ आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करवाएगा, प्रेस करवाएगा। अब प्रेस करना ही WASHERRMAN का क्या होता है, काम होता है, ठीक है। और अच्छे से आप लोग को क्या है कि शॉप पर जाकर जो है कि शॉप पर आप, आप अच्छे से जाकर वहाँ पर प्रैक्टिस ज़रूर कर लें। क्या कर लें, प्रैक्टिस ज़रूर कर लें। बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं होने वाला है। प्रैक्टिस कीजिएगा, घर पे भी प्रैक्टिस कीजिए, उसको क्या कर प्रेस करने का प्रैक्टिस कीजिए। अब बात करते हैं हम लोग सावधानियों की बात करने से पहले आप लोग को कुछ और बात हम बताना चाहते हैं कि जो क्वेश्चन वो इससे पूछ सकता है। चलिए हम चलते हैं उस बात। चलिए हम लोग बात करते हैं कपड़ा धोने के बारे में कि अगर बाई चांस वो कपड़ा धोवाने के लिए बात करें, आपको वॉशिंग मशीन वहाँ पर रख दें तो आप लोगों को कैसे यूज करना है इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले आप लोग वॉशिंग मशीन मिलेगा, ठीक है। वॉशिंग मशीन में सबसे पहले डिटर्जेंट डालना है। सब इन्फॉर्मेशन आपके लिए हम लेकर आए हैं, अच्छे से वीडियो को देखिएगा। डिटर्जेंट डालेंगे सबसे पहले, उसके बाद क्या करेंगे, टब में पानी को भरेंगे, टब में टब को टब को पानी में भरेंगे। कपड़े धोने के लिए उसमें डालेंगे, जो रहता है उसमें कपड़े धोने के लिए उसमें डाल देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ढक्कन बंद कर देंगे। क्या करेंगे, ढक्कन बंद करके स्विच और बास बासर बास सेलेक्ट करने के लिए ताकि चालू कर उन्हें धोना चाहते हैं। आप किस प्रकार के माने कि धोना चाहते हैं, वूलन धोना चाहते हैं, सूती धोना चाहते हैं, पॉलिस्टर धोना चाहते हैं, उस पर आप लोग को कर देना है और टाइमिंग वहाँ से आपका हो जाएगा। टाइमिंग जैसे ही कंप्लीट आपका होगा, देखिएगा जब धुलाई पूरी हो जाए तो ड्रेन स्विच को स्विच को दबाएँ और पानी को ड्रोन कर लीजिए। क्या कर लिए, पानी को वहाँ से हट जाएगा वो। तब पूरी तरह से अगर धुलाई बंद हो जाएगा तो वहाँ से भी स्विच आपको क्या करना है, बंद कर देना है। स्विच अगर शुरू में अगर यूज कर रहे हैं तो उसको ऑन भी कर देना है। इसके बात करते हैं पाँचवीं छठी बात, देखिए पाँचवीं बात क्या करते हैं कि ढक्कन को बंद करके टाइमर स्विच और बात सेलेक्ट कर ले, तब तक के लिए चालू करें, तब तक आप धोना चाहते हैं। जब धुलाई पूरी तरह से हो जाता है ड्रेन स्विच स्विच को दबाएं। ड्रेन स्विच को क्या करना है, दबाना है, पानी को ड्रेन कर लीजिए, ठीक है। कपड़े को स्पिन ड्राई मशीन में रखें, स्पिन ड्राई मशीन वहाँ पर है, रखा रहेगा, वहाँ पर आपको डालना है। जितनी देर आप चाहेंगे उतना देर में स्पिन करते रहें, उससे आपको जो है कि और उसे सुख सुखाएँ, स्पिन करके सुखा लें। पानी आधा से ज़्यादा माने कि नाम मात्र के उसमें पानी बच पाता है, इससे आपका जो है कि धोआ जाएगा पूरी तरह से। और पांच बात और है कि सर सूती कपड़ा धोना है तो ये सब का यूज कहाँ, ईजी का कहाँ पर यूज करेंगे, इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। चलिए पहला देखिए, पहला क्वेश्चन आपका क्या है, पहला क्वेश्चन के बारे में हम समझते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कॉटन कपड़े धोने के समय क्या-क्या ध्यान देनी चाहिए, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो सिकुड़ने और मुड़ने से बचाने के लिए ठंडे पानी में पूछा जाएगा क्या कपड़े हैं, सूती कपड़ा को गर्म पानी में धो सकते हैं? नहीं सर, वहाँ पर क्या हो जाएगा, वो जो है कि सिकुड़ जाएगा और मुड़ जाएगा। गर्म पानी का प्रयोग ना करें क्योंकि गर्म पानी से सूती कपड़े धोने से वह सिकुड़ जाता है। सूती कपड़ों को हवा में सुखाया जा सकता है या मध्यम मध्यम से कम गर्मी का उपयोग करके मशीन से भी सुखाया जा सकता है। ऊंच ताप पर कपास के रेशे रेशे से सिकुड़ने के कारण बन सकता है। ऊंच ताप ऊंच ताप जो है कि कपास के रेशे के सिकुड़ने के कारण भी बन सकता है। और बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन देखिएगा।
दूसरा क्वेश्चन इसमें देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन क्या है कि इजी डिटर्जेंट का उपयोग किस प्रकार के इस्तेमाल में किया जाता है। इजी डिटर्जेंट देखे होंगे कि इजी डिटर्जेंट भी मार्केट में आता है, जो पैकेट में रहता है। तो इजी डिटर्जेंट सर्दियों में पहनने वाले वुलन कपड़े के लिए, सिल्की कपड़े के लिए कपड़े धोने में इस्तेमाल किया जाता है। स्वेटर, गर्म कपड़े जैसे कम कपड़ों से दाग और साफ करने के लिए मैं सिर्फ सर्फ पाउडर और दूसरे डिटर्जेंट से बहुत अच्छा है। इजी को आप लोग साफ कर सकते हैं, इजी का उपयोग आप लोग वुलन और सिल्की में कर सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपका है कि पॉलिस्टर कपड़े को इस्त्री करते समय क्या-क्या ध्यान देना चाहिए। पॉलिस्टर कपड़ा आप इस्त्री कर रहे हैं तो क्या-क्या ध्यान दीजिएगा, उसी के बारे में पता जानते हैं हम लोग। पॉलिस्टर कपड़े को इस्त्री करते समय सुनिश्चित करेंगे कि परिधान थोड़ा नम हो, जो है वहाँ पर जो कर रहे हैं वहाँ पर बहुत नम होना चाहिए, ज़्यादा हीट रहेगा तो वहाँ जला देगा। यदि नहीं तो इसकी इसे क्या होगा, स्प्रे बोतल से पहले गिल्ला कर लेंगे, थोड़ा सा क्या करेंगे उसमें पानी ऐसे ऐसे छींट देंगे, ठीक है। और इस्त्री करने के लिए इस्त्री तापमान कम माध्यम में होना चाहिए। ऊपर से इस्त्री करना शुरू करो, परिधान के नीचे अपने अपना काम करें। लोहे लोहे को क्रीज पर मजबूती से दबाएं और बेहतर के लिए यदि आवश्यक हो तो फिर से गिल्ला करें। दबाइएगा तो है जो कि बेहतर हो जाएगा। अगर अगर माने कि मान लेते हैं सपोर्टर से अगर फिर भी वह ऐसा ही रहे तो उसमें क्या कर पानी देकर गिल्ला करके थोड़ा सा उसको मुलायम कर लेंगे और अच्छे से उसको प्रेस करेंगे। पॉलिस्टर का यूज आप लोग को पता चल गया। उसके बारे में बात करते हैं अब सूती कपड़े का इस्त्री करते समय क्या क्या ध्यान देना है। सूती कपड़ों के लिए तापमान को उच्चतम उच्चतम रखना है और हल्का नम रहते हुए और हल्का नम रखते हुए इस्त्री करना शुरू है। पानी थोड़ा सा मिला देंगे, पानी थोड़ा थोड़ा छींट के उसको जो कि नरम कर देंगे और क्या करेंगे, तापमान ऊंच होना चाहिए तो ही क्या कि सूती कपड़ा बैठता है। यदि कपड़ा सूखा हुआ है तो उसे स्प्रे बोतल से पहले गीला कर लेंगे। सिलवट क्रीच के लिए, लिए लोहे आयरन को क्या है जोरे से प्रेस करेंगे उस पर। पांचवा बात करते हैं वुलन कपड़ा के प्रेस के लिए। तो वुलन कपड़ा के प्रेस करते समय क्या क्या ध्यान देना चाहिए, तो वुलन कपड़े इस्त्री करते समय कपड़े सीधे लोहे के संपर्क में नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ऊपर जो है कि डायरेक्ट जो कपड़ा जो कि लोहे के संपर्क में नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह जल भी सकता है। क्या करेगा, जल भी सकता है। इस्त्री करते समय लोहे और कपड़े के बीच एक हल्का गीला कपड़ा का प्रयोग भी करना चाहिए। अगर कर रहे हैं वैसा तो हल्का गीला कपड़ा का प्रयोग करेंगे। आयरन का तापमान कम होना बहुत ज़रूरी है, न तो वुलन कपड़ा में आग भी पकड़ सकता है, वहाँ से जल जाएगा। ये पांच पांच बात आपको बताएं, ये क्वेश्चन आपसे हो सकता है, पूछ सकता है। आपको इन्फॉर्मेशन बहुत जगह से इकट्ठा करके ही आप लोग के लिए लाए हैं कि इसके इससे बाहर आप लोग को पूछा नहीं जाएगा। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन वहाँ से यही पूछा जाता है कि कपड़े को जो है कि प्रेस करने आता है कि नहीं बंदा को, उसके बारे में। और बता दिए कपड़ा को कैसे प्रेस करना है उसके बारे में सावधान सावधानी के बारे में हम लोग जानेंगे। कपड़ा को अगर फोल्ड किया हुआ रहेगा तो उसको क्या कर बाजू को हटा देना है, फिर उसके बाद करना है प्रेस करके उसको बढ़िया अच्छे से उसको रोक रख देना है। कपड़ा फोल्ड फोल्ड करने के लिए बाजू बोलेगा आयरन करने के बाद तो ही कीजिएगा, नहीं तो ऐसे ही सरिया दीजिएगा उसको बढ़िया से। और बात करते हैं हम लोग सावधानियाँ की। इसकी सावधानियाँ क्या क्या है, सावधानियाँ सावधानियाँ। तो सावधानियाँ इनकी क्या क्या होती हैं, पहले आपको सबसे पहले अगर जाइएगा तो टेंशन फ्री होकर जाइएगा, क्योंकि टेंशन आपको नहीं लेना है। क्या लेना है? टेंशन नहीं लेना है। जो भी बोलेगा बोलेगा वही आपको क्या करना है, वही आपको करना है। क्या करना है? जो भी आपको बोलेगा अच्छे से सुनिएगा, वैसे भी बोलेगा, अगर धीमा बोलेगा, अगर नहीं सुनिएगा, अगर बोलेगा इस्त्री करने के लिए जब कपड़ा धोने चल जाएगा तो बड़ी दिक्कत है, इसलिए बात है। दूसरी बात आपको सावधानियाँ हैं कि स्विच को, स्विच देखना, स्विच देख लेना, ठीक है। तीसरी बात आपको है कि शर्ट को फोल्ड करना है, शर्ट को फोल्ड करना है। आयरन करने के बाद क्या करेंगे, फोल्ड करेंगे और बाजू को कहेगा करने के लिए तो ही करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे बाजू को। इससे ज़्यादा आपका क्वेश्चन इसमें नहीं पूछा जाएगा। और और जो है कि जितना रिन का, एक्सो का, नींबू का जो है कि जंग लगने में यूज किया जाता है, अगर ना छूटेगा तो एक्सो का लास्ट में प्रयोग करेंगे। एक्शन का, एक्सो का उपयोग जो है कि बर्तन धोने में किया जाता है, हंड्रेड परसेंट इससे दाग चला जाता है। हम आशा करते हैं कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा कि आप लोग को जो है कि आप लोग को जो है कि कैसा लगा वीडियो, आप लोग को कैसा लगा, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you all of you. जय हिंद, जय भारत, वंदे।